Hello, it's Rahul Sharma. तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं reproduction इन ऑर्गेनिज्म, ठीक है। मैं कोशिश करूँगा कि पूरा लेसन एक ही वीडियो में करने की कोशिश करूँ, तो प्लीज़ वीडियो देखने से पहले लाइक और सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें, ठीक है। तो चलते हैं हम अपने लेसन पे। तो हमारे लेसन का नाम है reproduction. तो reproduction का मतलब क्या होता है कि किसी भी इंडिविजुअल को अपनी जनरेशन बढ़ाने के लिए एक प्रोसेस का इस्तेमाल करना है, वो प्रोसेस जो है वो क्या है, reproduction है। सिर्फ लिविंग बीइंग करते हैं, नॉन लिविंग नहीं करते, बेजान नहीं करते हैं। तो बात ये थी कि reproduction एक ऐसा प्रोसेस है, बायोलॉजिकल प्रोसेस है, जिससे कोई भी इंडिविजुअल अपने यंग वंस को जन्म दे, अपने यंग वंस को जन्म दे, ठीक है, तो उसे हम reproduction कहते हैं, ठीक है। अब बात क्या थी कि reproduction is the is an important biological process by which an organism give rise to another organism to itself, ठीक है, खुद ब खुद किसी दूसरे को जन्म दे या यंग वंस को जन्म दे, जैसे मर्जी कहें। अगला मतलब इसके ऊपर पॉइंट्स क्या है, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट है इसके बाद कि reproduction enable the continuity of species generation after generation. ये मदद करता है जनरेशन को बढ़ाने में, मतलब एक जनरेशन से दूसरी, दूसरी से तीसरी, तीसरी से चौथी जनरेशन लगातार, जैसे बाप दादा फिर परदादा, उसके ऊपर, मतलब लगातार, या उनके बच्चे करते करते जनरेशन से जनरेशन बढ़ता रहता है। And it's result in formation of genetic variation. जब वो बढ़ते हैं तो उनके अंदर, जब जनरेशन टू जनरेशन गैप आते हैं तो उनके अंदर थोड़ी बहुत जेनेटिक में चेंज आती है, मतलब जीन में चेंज आती है, ठीक है। तो इसे हम जेनेटिक इनहेरिटेड वेरिएशन वगैरह कहते हैं, बदलाव वगैरह। और बदलाव ज़रूरी है, बदलाव ना आएगा तो कोई भी इंडिविजुअल के अंदर फ़र्क नहीं होगा, तो ऐसा हो जाए पूरा का पूरा परिवार एक शक्ल वाला हो तो एक कोई काम करेगा कोई या कोई मतलब कांड करेगा तो पूरा का पूरे परिवार फंस सकता है। तो इस वजह से जनरेशन गैप में क्या आना ज़रूरी है, तो क्या कहते हैं उसे, वेरिएशन आना ज़रूरी है, ठीक है। दो तरह की होती हैं, एक सेक्सुअल और एसेक्सुअल, ठीक है। सेक्सुअल reproduction वो reproduction होती है जिसमें इंडिविजुअल अपने बच्चों को जन्म दे मगर पेरेंट टू होंगे, ठीक है। और सॉरी सेक्सुअल reproduction होती है जिसमें दो पेरेंट इन्वॉल्व होती है, और एसेक्सुअल होती है जिसमें एक पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। तो इसमें दोनों गैमिट मतलब होते हैं, फीमेल गैमिट और मेल गैमिट दोनों काम करते हैं और दोनों reproduction करने में हमारी मदद करेंगे, ठीक है। अब चलते हैं हम आगे। ये अलग अलग टाइप्स हैं इसकी, तो मैं आपको टाइप्स इसकी अच्छे से बताता हूँ। पहले हम पढ़ेंगे इनकी सब टाइप्स, ठीक है। पहला है एसेक्सुअल reproduction, जिसमें सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होगा, सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होगा, अपने बच्चों को जन्म देगा, ठीक है, ऑफ स्प्रिंग को जन्म देगा। उसके बाद बात करें, ये प्रोड्यूस करता है अपनी ही जैसी चीज़ों को, ठीक है। दरअसल इसमें होता है कि इसमें जो खुद पेरेंट होता है वही डिवाइड होते हैं डॉटर सेल्स वगैरह में, ठीक है, वही डिवाइड होके वही डिवाइड होके अपने बच्चों को जन्म देगा, कोई नया काम नहीं होगा इसके अंदर, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट पे। एसेक्सुअल reproduction जो है एनिमल्स में देखी जाए तो एसेक्सुअल reproduction बहुत तरह से होती है। इसमें सबसे पहली बात आती है फिशन, ठीक है। कौन सी बात आई? फिशन। फिशन का सिंपल सा मतलब है डिवीजन, ठीक है। मीन कि इसमें एक इंडिविजुअल, जैसे अभी बताया कि डिवाइड होके mother cell two daughter cell में या टू से ज़्यादा डॉटर सेल में डिवाइड हो रहा है, उसे फिशन कहते हैं। और फिशन में सबसे पहली टाइप आती है भाई बाइनरी फिशन, ठीक है। बाइनरी फिशन क्या होता है? बाइनरी फिशन एक ऐसी फिशन है जिसमें पेरेंट क्या करते हैं, खुद डिवाइड होगा और टू डॉटर सेल वगैरह बना लेगा, ठीक है। सिंपल बाइनरी फिशन की बात कर रहा हूँ, ठीक है। मतलब जिसमें एक मदर सेल डिवाइड हो तो दो डॉटर सेल बना ले, उसे आप क्या बोलोगे, क्या बोलोगे? एसेक्सुअल reproduction का फर्स्ट टाइप बाइनरी फिशन, ठीक है। तो मल्टीपल फिशन सेकंड आता है, ठीक है। मल्टीपल फिशन में आता है कि जिसमें एक इंडिविजुअल खुद डिवाइड होगा और बहुत सारे डॉटर सेल बना देगा, ठीक है, उसे आप मल्टीपल फिशन कहते हो, ठीक है। आगे चलते हैं, ये भी I hope अच्छे से समझ आ गया होगा, ठीक है। अब बात आती है जब ये डिवीजन करते हैं तो सबसे पहले इनका न्यूक्लियस डिवाइड होता है, ठीक है। न्यूक्लियस के बाद ये खुद डिवाइड होते हैं। और बाइनरी फिशन की बात करूं तो यहाँ तक बाइनरी फिशन में क्या होता है कि ये आपके पास मदर सेल आ गया, सबसे पहले इसके न्यूक्लियस डिवाइड होंगे, न्यूक्लियस डिवाइड होने के बाद इसकी साइटोप्लाज्म डिवाइड होगी, फिर आउटर कवरिंग डिवाइड होगी, फिर जाते जाते ये पूरे के पूरे दो डॉटर सेल बन गए, एक ये आ गया और एक ये डॉटर सेल आ गया। अब ये डॉटर सेल भी यही काम करेंगे, क्या करेंगे, जैसे एक डॉटर सेल था, पहले इसका न्यूक्लियस डिवाइड हुआ, जहाँ इस प्रोसेस में देख रहे हैं दो न्यूक्लियस हो चुके हैं, फिर साइटोप्लाज्म डिवाइड हो गया, करते करते ये पूरे के पूरे दो बन गए, और दो जो बने उनको आप क्या बोलोगे, इसके डॉटर सेल्स वगैरह कहोगे, ठीक है। I hope ये भी अच्छे से समझ आ गया होगा, ठीक है। ये नीचे फिर से एक अच्छे से एग्जांपल दिया है, ये भी अमीबा की एग्जांपल है। पहले अमीबा मदर सेल खुद डिवाइड हुआ, न्यूक्लियस डिवाइड हुआ, न्यूक्लियस के बाद ये डिवाइड हुआ, ठीक है, मतलब कवरिंग डिवाइड हो रही है, एंड then at last जाके दोनों दोनों अलग अलग हो चुके हैं, ठीक है। नीचे एक और एग्जांपल दे रहा है, ठीक है, ये भी वैसे ही है और बिल्कुल सेम है। बहुत सारी एग्जांपल आपको मिल जाएंगी नेट पे, ठीक है। उसके बाद हम मैन काम की करते हैं स्पोरुलेशन, ठीक है। स्पोरुलेशन क्या होता है? स्पोरुलेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें अनफेवरेबल कंडीशन में reproduction होती है, सेक्सुअल reproduction होती है, जैसे कि ऑर्गेनिज्म लाइक एज अमीबा हो गया, ठीक है, सीडोपोडिया वगैरह हो गया, ये सारे के सारे ऐसे जो राउंड शेप में हो, ठीक है। They create a protective and hard three layer crust around themselves, अपनी आगे पीछे एक मोटी सी लेयर बना लेते हैं, ठीक है, बचाने के लिए अपने आप को, ठीक है। And this process is called as encystation, ठीक है। Under favorable condition, the nucleus of encystation amoeba undergoes multiple division to form large number of amoeba. मतलब क्या करेगा इसमें अमीबा क्या करता है, खुद को डिवाइड करता है और खुद को डिवाइड करने के बाद क्या करेगा, लार्ज नंबर ऑफ अमीबा बनाना शुरू कर लेगा, ठीक है। हम अगली टाइप पे चलते हैं, हमारा बडिंग आ जाता है। बडिंग जो है एक सिंपल सा प्रोसीजर है। बडिंग का मतलब बड, ठीक है, जब प्लांट वगैरह होगा उसके साथ एक छोटी सी स्मॉल प्रोजेक्शन लगती है, बाद में जाके यही प्रोजेक्शन एक इंडिविजुअल में चेंज हो जाएगी, हम उसे क्या बोलेंगे, बडिंग कहते हैं, ठीक है। तो बडिंग में क्या होता है, एक सिंपल सा बड वगैरह जाके एक पूरे ऑर्गेनिज्म को जन्म देगा, उसे हम क्या बोलते हैं, बडिंग। एक हो सकता है, ज़्यादा बड भी हो सकते हैं, और डिपेंड होता है ऑर्गेनिज्म के ऊपर। अब बात करते हैं बडिंग की एग्जांपल की, तो पहली एग्जांपल हाइड्रा है। तो हाइड्रा बहुत जगह इस्तेमाल करते हैं और, और भी बहुत सारी इसकी एग्जांपल्स हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं नेट पे देखकर। आगे चलते हैं इसके, ये देखें आप डायग्राम में आपके पास एग्जांपल दी है। ये एक आपके पास हाइड्रा आ गया, हाइड्रा में एक छोटा सा बड लगा, बड साइज इंक्रीज कर रहा है, करते करते एक बड़ा बड बन चुका है। बाद में जाके ये क्या करेगा, ठीक है, ये दो बन जाएँगे, ठीक है। तो ये तो मदर सेल आया और एक डॉटर सेल आ गया, ठीक है। I hope ये भी अच्छे से समझ आ गया होगा। इसमें यीस्ट भी आते हैं, ठीक है। ये देखो दूसरी एग्जांपल यीस्ट की आ गई। यीस्ट में भी देखो एक छोटा सा बड बन रहा है आहिस्ता आहिस्ता, बाद में जाके पूरा अलग हो चुका है और बाद में जाके एक इंडिविजुअल यीस्ट बनने की कोशिश करेगा। अगला पार्ट है हमारे पास फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन का सिंपल सा मतलब है part cut into small pieces, ठीक है। हम इसमें क्या करेंगे, एक इंडिविजुअल को या एक फ्लैट वार्म को हम क्या करेंगे, छोटे छोटे पीसेस में कट कर देंगे, ठीक है। आपके पास सामने एग्जाम्पल दी हुई है। हम उसको एक छोटे छोटे पीसेस में कट करना शुरू करेंगे। जैसे हमारे पास एक बैक्टीरिया है, मैं इसको तीन पीसेस में कट कर दूं, इसका हर एक पीस अलग अलग होगा, ठीक है। और क्या करेगा, बाद में जाके एक इंडिविजुअल बैक्टीरिया में, फ्लैट वार्म में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। उसे आप क्या बोलोगे, फ्रेगमेंटेशन, ठीक है। तो ये आ, मतलब एक टॉपिक आपको एक वर्ड दिख रहा है यहाँ पे, रीजनरेशन। रीजनरेशन का मतलब होता है कि लॉस्ट पार्ट का रिकवर हो जाना। मतलब अगर कि बॉडी का लॉस्ट पार्ट है, मतलब पार्ट खो चुका है, तो मतलब वो वापस रिकवर हो जाए। जैसे इंसान के अंदर उसके हेयर गिर जाए, नेल टूट जाए तो वापस लग जाता है, ठीक है। स्किन उखड़ जाए तो वापस आ जाती है। आपने छिपकली के अंदर देखा होगा उसकी टेल टूट जाती है तो वापस आना शुरू हो जाती है। तो एम्फीबियन वगैरह में बात आती है उसकी लिम्स की और आई ख़राब हो जाए तो वापस आ जाती है। फिश में फिन्स, ऐसे बहुत सारी एग्जाम्पल हैं। मतलब लॉस्ट पार्ट रिकवर रीजनरेशन कहते हैं। यहाँ भी तो वही हुआ कि अगर एक के हमने दो पीसेस किए, ठीक है, और वो दोनों के दोनों पीसेस बाद में जाके पूरे पूरे बैक्टीरिया बने, मीन क्या हुआ, रीजनरेशन हुआ, ठीक है। क्या हो गया, रीजनरेशन हो गया। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। तो ये हमारी एसेक्सुअल reproduction किसकी थी, एसेक्सुअल reproduction इन एनिमल्स वगैरह की बात की हमने, ठीक है, सेल्स वगैरह की बात की। तो आगे हमारे पास नेक्स्ट टाइप आती है सेक्सुअल reproduction, ठीक है। सेक्सुअल reproduction क्या होता है? सेक्सुअल reproduction एक सिंपल सा प्रोसेस है जिसमें टू पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है, और वो क्या करेंगे, अपने यंग वंस को तैयार करेंगे, ठीक है। तो उसमें दो तरह के गैमेट्स इस्तेमाल होते हैं, एक मेल गैमेट होगा, फीमेल गैमेट। मेल गैमेट को स्पर्म कहते हैं और फीमेल गैमेट को ओवा कहते हैं, ठीक है। तो मैं आगे इसको, इसके बारे में भी अच्छे से डिटेल में बताता हूँ, ह्यूमन reproduction पढ़ेंगे आप। Hello friends, it's Rahul Sharma. तो आज मैं आपके लिए नया टॉपिक लाया हूँ जिसके, जिसका नाम है ह्यूमन reproduction, ठीक है। तो ह्यूमन reproduction पढ़ने से पहले हमें पढ़ना पड़ेगा गैमेटोजेनेसिस, ठीक है। गैमेटोजेनेसिस मीन दो वर्ड से बना है, फर्स्ट गैमेटो एंड जेनेसिस, मेरे हिसाब से तो दूसरा वर्ड आएगा, ठीक है। गैमेटो हमेशा याद रखें मीन गैमेट, और जेनेसिस मतलब फॉर्मेशन, ठीक है, याद रखना। Mean formation of gamete is called gametogenesis, ठीक है। क्या बोलेंगे, गैमेटोजेनेसिस का मतलब क्या हुआ, formation of gamete is called gametogenesis. अब गैमेट दो तरह की होते हैं, एक आता है मेल गैमेट, ठीक है, और मेल गैमेट आता है पहला, और दूसरा आता है फीमेल गैमेट। मेल गैमेट को हम स्पर्म कहते हैं, क्या बोलते हैं, स्पर्म कहते हैं। तो मेल गैमेट को स्पर्म का कहते हैं और फीमेल गैमेट को ओवा या एग, या क्योंकि वो ओवल शेप में होता है, ठीक है। अब मेल गैमेट की बात तो मैंने की पाई, इसे स्पर्म कहते हैं, ठीक है। अब स्पर्मेटोजेनेसिस आ गया उसी नाम से, ठीक है, क्या आया, स्पर्मेटोजेनेसिस, ठीक है। स्पर्मेटोजेनेसिस, इधर भी दो वर्ड हैं, एक स्पर्मेटो है, दूसरा जेनेसिस है। स्पर्मेटो मीन क्या होगा, मेल गैमेट स्पर्म, ठीक है। जेनेसिस मतलब formation, and the formation definition क्या बनेगी, ठीक है, डेफिनेशन बनेगी इसकी, the formation of sperm in human body is called spermatogenesis. इसी तरह से ऊजेनेसिस, नेक्स्ट क्या है आपके पास, ऊजेनेसिस। ऊजेनेसिस क्या होता है, ऊजेनेसिस एक ऐसा प्रोसेस है जिससे ऊ मीन क्या, ऊ मतलब एग आएगा या ओवल शेप बॉडी, ठीक है, जेनेसिस मतलब formation, the formation of egg in the female body is called oogenesis, ठीक है। अब बात करते हैं, हमारा पहला टॉपिक यहाँ से कंप्लीट हो चुका है जिसका नाम गैमेटोजेनेसिस था। उसके बाद फर्टिलाइजेशन आता है, ब्लास्टोसाइट डेवलपमेंट, इम्प्लांटेशन, ये सारा साथ साथ में पढ़ाऊंगा। मगर उससे पहले जो हमारा मेन टॉपिक है वो है कौन सा, reproduction, ठीक है। reproduction के बाद ही तो आती है बात, पहले reproduction होती है, जाइगोट बनता है, उसके बाद जाके फर्टिलाइजेशन वगैरह होगी, ठीक है, पार्चुरेशन होगी, सब करेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, क्या क्या पाया जाता है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में।
ठीक है। सबसे पहला ऑर्गन जो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में पाया जाता है, इसमें यूरेट्रा पाया जाता है, seminal vesicle, urinary bladder, vas deferens, prostate, penis, urethra, penis gland वगैरह और पेनिस पाई जाती है। और उसके बाद टेस्टिस स्क्रोटम पाए जाते हैं, उसके बाद बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड पाए जाते हैं, रेक्टम, एनस, एजुकुलेटरी डक्ट, ये सब पाए जाते हैं, ठीक है। आई होप ये भी आपको अच्छे से समझ आया होगा। ये मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में हमने पार्ट्स पढ़ने हैं उसके, कौन कौन से पेयर ऑफ टेस्टिस पाए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद एसेसरी ग्लैंड डक्ट पाई जाती हैं, ज़रूरी है डक्ट पाई जाती हैं, ग्लैंड पाए जाते हैं, एक्सटर्नल जेनिटेलिया पाया जाता है। ये सारे पार्ट जो हैं किसके हैं, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के। तो सबसे पहला टॉपिक में जो अब शुरू करने जा रहा हूँ वो सबसे पहला टेस्टिस है, ठीक है। टेस्टिस मीन सिंपल सा कि प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, ठीक है। ये क्या होता है, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन किसका, इन ह्यूमन बीइंग, ठीक है। अब बात करते हैं टेस्टिस किसके अंदर पाए जाते हैं, एक सैक, एक थैली के अंदर पाए जाते हैं, इसे स्क्रोटम कहते हैं, ठीक है। ये एक पाई जाती है पेल्विक रीजन में, कहाँ होती है, पेल्विक रीजन में, और outside the abdominal cavity. Abdominal cavity मैंने कहा था भाई ये जो हमारी रिब्स होती हैं, रिब्स के नीचे डायाफ्राम, डायाफ्राम के नीचे जितनी भी कैविटी पाई जाती है, मतलब पेट वगैरह, ठीक है, ये स्मॉल इंटेस्टाइन वगैरह, ये कहाँ पाई जाती हैं, सारी की सारी एब्डोमिनल कैविटी में, और ये एब्डोमिनल कैविटी से बाहर होती हैं, ठीक है। और ये पेल्विक रीजन होता है जहाँ पाए जाते हैं, और ये स्क्रोटम होता है इसका नाम, ठीक है। पाउच का नाम क्या रहेगा, स्क्रोटम। स्क्रोटम एक स्मॉल मस्कुलर इलास्टिक बैग होता है, ठीक है। क्या होता है, इलास्टिक होता है, ठीक है, जिसके अंदर टेस्टिस पाए जाते हैं, जो प्रोटेक्ट करते हैं टेस्टिस को एक्सटर्नल इन्वायरमेंट वगैरह से। और ये पार्ट है एक्सटर्नल मेल जेनिटेलिया के, एक्सटर्नल मेल जेनिटेलिया के, मतलब पेनिस का एक्सटर्नल पार्ट है ये भी पेनिस के साथ। उसके बाद testis are placed outside the abdominal cavity. कहाँ पाए जाते हैं टेस्टिस वगैरह, ये बाहर पाए जाते हैं एब्डोमिनल कैविटी के, अभी ऊपर पड़ा। उसके बाद बात करते हैं इनका मेंटेन टेम्परेचर हमारी बॉडी कितना रखती है, टू से टू पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस इतना टेम्परेचर हमारी बॉडी इनका एवरेज टेम्परेचर बनाए रखती है, ठीक है। अच्छा, क्यों बनाए रखती है, इसके पीछे भी एक रीज़न है। अगर वो इतना टेम्परेचर ना बनाए रखेगी तो इंसान के अंदर म्यूटेशन आना शुरू करेगी, इंसान के स्पर्म के अंदर म्यूटेशन आना शुरू हो जाएगी। म्यूटेशन क्या होता है, म्यूटेशन मतलब कि चेंज आना, बदलाव आ जाना, ठीक है, मतलब कि उसके जीन वगैरह या स्पर्म वगैरह जो होंगे वो चेंज होना शुरू हो जाएंगे। अब बात करते हैं टेस्टिस की शेप में होते हैं, टेस्टिस एग लाइक शेप में होते हैं, उसे ओवल कहते हैं, ठीक है। टू पेयर पाए जाते हैं, ये four to five centimetre long होते हैं, टू टू थ्री सेंटीमीटर क्या होते हैं, वाइड होते हैं, ठीक है। अच्छा, हर एक टेस्टिस के अंदर दो सौ पचास कंपार्टमेंट, कंपार्टमेंट मीन क्या होता है, खाली कमरे, ठीक है। कंपार्टमेंट क्या हो गया, एक किस्म के खाली कमरे वगैरह हो गए, तो दो सौ पचास पाए जाते हैं, ठीक है। तो उसे क्या कहते हो आप? टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। क्या बोलते हैं उसे? टेस्टिकुलर लोब्यूल कहते हैं। ये भी अच्छे से पढ़ लें, ठीक है। अब बात करते हैं कि ये जो अभी ऊपर पढ़े आपने, क्या पढ़ा कि 250 कंपार्टमेंट है, हर एक कंपार्टमेंट के अंदर एक से तीन, ठीक है, हर एक कंपार्टमेंट के अंदर एक से तीन, ठीक है, क्या पाए जाते हैं? लोब पाए जाते हैं, जिसे सेमनीफेरस ट्यूब्यूल कहते हैं। और यही जगह है जहाँ पे फॉर्मेशन होती है, किसकी फॉर्मेशन होती है? हमारे गैमेट्स की, जिसे हम क्या कहते हैं? स्पर्म कहते हैं, ठीक है, याद रखें ये भी। तो फॉर्मेशन ऑफ गैमेट कहाँ पे होती है आप पढ़ चुके हो आप, ठीक है। अब बात करते हैं सेमनीफेरस ट्यूब्यूल क्या है। ये यहाँ मियोसिस ऑफ क्या होती है हमारे पास, अभी बताया मियोसिस होती है किसकी? फॉर्मेशन ऑफ स्पर्मेटोजोआ, ठीक है। यहाँ मियोसिस होती है और साथ में आ, क्या बनता है? स्पर्म। मैं अभी ऊपर बता चुका हूँ सेमनीफेरस ट्यूब्यूल, वापस रिपीट करता हूँ, दो सौ दो सौ कुछ जो होते हैं वो पाए जाते हैं क्या? कंपार्टमेंट, हर एक कंपार्टमेंट के अंदर, एक कंपार्टमेंट के अंदर एक से तीन क्या पाए जाते हैं? हाईली कॉइल्ड शेप में, सेमी कोइल शेप में सेमनीफेरस ट्यूब्यूल पाए जाते हैं, ठीक है। अब कोइल शेप में जो सेमनीफेरस ट्यूब्यूल पाए जाते हैं, ठीक है, आप उसकी अगर बात करें तो सेमनीफेरस ट्यूब्यूल जितने भी हैं वहाँ क्या बनते हैं, मैंने अभी कहा भाई स्पर्मेटोजोआ बनता है। स्पर्मेटोजोआ मतलब इमैच्योर स्पर्म बनता है, याद रखें, ठीक है। अब आगे करते हैं बात, ठीक है। तो बात हमारी आगे की है, हाँ, अब बात करते हैं इनर लाइनिंग जो होती है, जो इसकी मतलब इसकी एक जो टेस्टिस है वो बहुत सारी लाइनिंग से बना होता है। जो अंदर की लाइनिंग होती है इसे, उसके अंदर दो सेल पाए जाते हैं, दो तरह के, एक स्पर्मेटोगोनिया और दूसरा सर्टोली सेल पाए जाते हैं। दोनों के फंक्शन बताता हूँ। स्पर्मेटोगोनिया जो होते हैं ये मैच्योर करने में मदद करते हैं, ठीक है, ये मैच्योर करवाते हैं। किसको मैच्योर करवाते हैं? स्पर्मेटोगोनिया जो होते हैं मैच्योर करवाते हैं मेल जर्म सेल को, मतलब मेल गैमेट को मियोसिस करवाएंगे उनको, ठीक है, क्योंकि उस टाइम तक इनके अंदर के 46 क्रोमोसोम होते हैं, 46 क्रोमोसोम होंगे, बाद में जाके ये डिवाइड होगी, इसकी माइटोसिस होगी, 23 23 क्रोमोसोम बनते हैं, क्योंकि एक स्पर्म के अंदर 23 क्रोमोसोम पाए जाते हैं, ज़्यादा नहीं होते हैं। ये भी अच्छे से समझ आ गया होगा। सर्टोली सेल का काम क्या होगा? आप यही सोच रहे होगे सर्टोली सेल उसे नोरिशमेंट देते हैं, मतलब खुराक देते हैं। अब एक ज़िंदा कीड़ा है तो कीड़ों को खुराक चाहिए, ज़िंदा तभी रहेगा, तो ये इसको खुराक देते हैं ताकि वह ज़िंदा रह सकें, ठीक है। अब इंटरस्टिशियल स्पेस क्या है इसके अंदर जो पाया जाता है? These are the region outside the seminiferous tubule and they contain small blood vessel. क्या होता है, ये रीजन बाहर पाया जाता है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के बाहर होता है और इसके अंदर ब्लड वेसल्स पाई जाती हैं, ठीक है। सम इम्यूनो कॉम्पिटेंट सेल और इंटरस्टिशियल सेल, ठीक है, या उसे लेजिक सेल कहते हैं, वो पाए जाते हैं, ठीक है, या आउट होते हैं। Leydig cell mean, Leydig cell हमारा है क्या, ठीक है, बात करते हैं लेडिग सेल की। These are the cell that synthesis and secrete testicular hormone androgenous, ठीक है, ये सिक्रीट करते हैं कहाँ पे, इंसान की बॉडी के अंदर, ठीक है। अब चलते हैं आगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा पार्ट था एक्सेसरी डक्ट्स। कौन कौन सी डक्ट्स होती हैं टेस्टिस से स्पर्म को पेनिस तक और पेनिस से बाहर तक लाती हैं, ठीक है। वो रेटी टेस्टी होती है, वैसा एफरेंशिया, एपिडिडमिस और वैस डिफरेंस, ठीक है। ये जो है एक्सेसरी डक्ट्स हैं जो कहाँ पाई जाती हैं, मेल रिप्रोडक्टिव आर्गन में, इनके बारे में पढ़ते हैं। देखो भाई सिंपल सा तरीका इनको पढ़ने का। रेटी टेस्टी जो होती है ये जाके जुड़ती है वैसा एफरेंशिया में, वैसा एफरेंशिया एपिडिडमिस के साथ, वैसा एफरेंशिया एपिडिडमिस, एपिडिडमिस के साथ, एपिडिडमिस जाके जुड़ती है वैसा डिफरेंस के साथ, वैसा डिफरेंस जाके जुड़ती है इजैकुलेटरी डक्ट और ये पहुँचाती है यूरिथ्रा, ठीक है। यूरिथ्रा से आगे अगला बाद में बताता हूँ, ठीक है, पहले ये इनको पढ़ लेते हैं अच्छे से। These are the duct that connect the seminiferous tubule to the testes, uh, to the vasa efferentia। मतलब इनका काम क्या है, ये टेस्टिस और वैसा एफरेंशिया के बीच में कनेक्शन बनाती है। मैंने कहा ना भाई टेस्टिस से ही जाके जुड़ती हैं कहाँ, वैसा एफरेंशिया में। अब वैसा एफरेंशिया जो होती है ये ओपन, ये डक्ट जो है टेस्टिस से लीव करती हैं, ठीक है, आगे जाएंगी और क्या करेंगी, ओपन होंगी एपिडिडमिस में, ठीक है, posterior surface of the testis, बाहर वाले, ठीक है, पार्ट में, बाहर वाले सरफेस में, आउटर सरफेस में ये, ये जाके जुड़ती हैं एपिडिडमिस के साथ। जो भी पोस्टीरियर पार्ट के साथ जुड़ा होता है ये जाके वैसा डिफरेंशिया के साथ, वैसा डिफरेंशिया एजुकुलेटरी डक्ट, और फिर जाके ये यूरिथ्रा, एक मस्कुलर ट्यूब होती है यूरिथ्रा, ठीक है, यूरिथ्रा एक मस्कुलर ट्यूब होती है जो सीधा सीधा यूरिन को भी और स्पर्म को भी कैरी करती है। कहाँ पर, आ, मतलब इंसान की बॉडी में दोनों चीज़ों को कैरी करती है, ठीक है, और बाहर लाने में मदद करती है। क्या, किस किस को, एक तो यूरिन को कैरी करती है और दूसरा स्पर्म को कैरी करती है, ठीक है। आगे चलते हैं, ये आगे आपके पास फिगर, ठीक है, किसकी, male reproductive organ most important है 12th में, इसके ऊपर बहुत सारी क्वेश्चंस आए, यही पूरा का पूरा, और डायग्राम भी आती है, ठीक है, अच्छे से देख लेंगे। ये देखो अभी यूरेट्रास हैं, यहाँ आपका ये आपका मतलब क्या आ गया, टेस्टिस आ गया, एक ये और एक पिंकिश कलर के होते हैं, ठीक है। अब टेस्टिस जो होते हैं, टेस्टिस के ऊपर वाले पार्ट में, टेस्टिस के अंदर लोब्यूल पाए जाते हैं, हर एक लोब्यूल, ठीक है, लोब्स पाए जाते हैं, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल वगैरह, वो स्पर्म रिलीज करेंगे, वो जाके यहाँ पर रहते हैं कुछ देर और यहाँ पर मैच्योर होते हैं। मैच्योर होने के बाद रेटी टेस्टिस, ये पीछे पीछे ये रेटी टेस्टिस यहाँ मैच्योर होते हैं, सॉरी यहाँ मैच्योर होंगे, उसके बाद ये यहाँ से यहाँ पे आएंगे और यहाँ से आगे बढ़ते हुए एपिडिडमिस, एपिडिडमिस से वैसा डिफरेंशिया, वैसा डिफरेंशिया जाके इसको यूरिथ्रा, यूरिथ्रा जाके इसको कहाँ छोड़ेगी, यूरिथ्रा ने इसको जाके छोड़ा कहाँ पर, पेनिस के बाहर। अब यहाँ से पेनिस, पेनिस से बाहर रिलीज होते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या आ गया, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन आ गया। चलते हैं नेक्स्ट।
ठीक है। हमारे पास अब कुछ ग्लैंड भी पाए जाते हैं, ठीक है। ग्लैंड जो होते हैं वो हैं सेमनिफेरस वेसल, प्रोस्टेट ग्लैंड और बल्बोरिथल ग्लैंड, तीन तरह के हैं, ठीक है, याद रखना, ठीक है। तीनों के तीनों ग्लैंड जो हैं इंपॉर्टेंट हैं, ये भी पढ़ लें आप। चलते हैं नेक्स्ट पे, ठीक है। पहला, सबसे पहला आपका सेमनिफेरस वेसल क्या होता है, इसमें सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट जो हमारी बॉडी के सेमन में ये पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर बहुत सारी क्या पाई जाती है, प्रोटीन, एंजाइम पाए जाते हैं, फ्रुक्टोज शुगर पाई जाती है, विटामिन सी। फ्रुक्टोज शुगर जो होती है ये फ्रूट्स के अंदर से निकलती है, ठीक है। विटामिन सी भी मिलती है आपको, और फॉस्फो फॉस्फोरिल क्या फॉस्फोरिल कोलिन एंड प्रोस्टाग्लैंडिन्स ये पाए जाते हैं, और हाई फ्रुक्टोज कंटेंट पाया जाता है इसके अंदर, ठीक है। ये थोड़ा सा आ, आ, मतलब ये बाद में भी पढ़ोगे आप, ठीक है। तो अब बात करते हैं किसकी, सेकंड है प्रोस्टेट ग्लैंड। प्रोस्टेट ग्लैंड एक ऐसा ग्लैंड है जो highly milky type fluid release करता है, ठीक है, जो पैसेज ऑफ पेनिस को हेल्प करता है। उसके बाद आता है Bartholin gland. Bartholin gland birth लेने में मदद करते हैं, ये फीमेल बॉडी के अंदर पाए जाते हैं और पेनिस को भी एजुकेशन के टाइम पे पेनिस को भी बहुत सारी हेल्प करते हैं। अब बात करते हैं हमारा सेकंड टॉपिक। सेकंड टॉपिक था हमारा फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, ठीक है। रिप्रोडक्शन कर रहे हैं तो फीमेल तो करनी ही करनी पड़ेगी। तो फीमेल रिप्रोडक्टिव रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के अंदर क्या क्या पाए जाते हैं, जैसे मेल में टेस्टिस पाए जाते हैं, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, ठीक है। उसके बाद फीमेल में देखें तो फीमेल में पेयर ऑफ ओवरीज पाई जाती हैं, ओविडक्ट पाई जाती हैं, वहाँ स्पर्मिडक्ट थी, यूरेट्रा होगा, कर्विक्स होगा, वेगिना, एक्सटर्नल जेनिटलिया और मैमरी ग्लैंड, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट पार्ट हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो बात करते हैं इनके सारे पार्ट्स की। इसमें सबसे पहले ओवरी आती है। ओवरी वहाँ वहाँ जो हमारा टेस्टिस था वो स्पर्म रिलीज करता था, ओवरी एग रिलीज करेगी फीमेल गैमेट को, ठीक है। ये प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होता है, ठीक है। उसके बाद ये ओवम शेप, ठीक है, फीमेल गैमेट जो होता है ओवम एग लाइक शेप होता है, ठीक है। उसके बाद they also produce steroid hormone. कौन से हार्मोन रिलीज करता है? स्टीरोइड, जो फीमेल बॉडी को मैच्योर होने में मदद करते हैं और ओवरी से हार्मोन, ओवेरियन हार्मोन रिलीज करने में मदद करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं ये दो से चार सेंटीमीटर की बात करते हैं। दो से चार सेंटीमीटर लंबी होती है, connected to pelvic wall, pelvic wall के साथ कनेक्ट होती है ये, तो पेल्विक वाल के साथ कनेक्ट होती है और इसके बाद जाके यूट्रस लिगामेंट के साथ जाके कनेक्ट होती है थ्रू डक्ट्स वगैरह, ठीक है। कुछ डक्ट्स पाई जाती हैं बीच में। अब बात करते हैं हर एक ओवरी जो है कवर्ड करती है, इसके ऊपर कवरिंग होती है एपिथेलियम सेल की, ठीक है, उन्हें ओवेरियन स्ट्रोमा कहते हो, ठीक है। अब बात आती है कि ओवेरियन स्ट्रोमा क्या रहेगा, ठीक है। ठीक है, ओवेरियन स्ट्रोमा हमारे पास दो तरह के हैं, ठीक है। मैट्रिक्स, ये ओवेरियन स्ट्रोमा होता क्या है, पहले एक मैट्रिक्स है ओवरी का, ये डिवाइड करता है इसको दो जोन्स में, एक पेरिफेरल दूसरा इनर मेड्यूला, ठीक है। तो अब बात करते हैं अगली एक्सेसरी डक्ट। अभी जस्ट मैंने कहा था कि देखो ओवरी ने एग रिलीज़ किया तो उसको यूरिट्रा तक, ठीक है, उसके बाद यूरिनरी सॉरी ब्लैडर तक, वोम तक कौन लेकर जाएगा, डक्ट लेकर जाती हैं, ठीक है, उन्हें ओविडक्ट कहते हो, ठीक है, ओविडक्ट कहते हैं, फैलोपियन ट्यूब भी कहते हैं, फिर यूट्रा आता है और वेगिना लास्ट पार्ट। अब बात करते हैं ओविडक्ट क्या होता है। ओविडक्ट इसे फैलोपियन ट्यूब भी कहते हैं, ठीक है, ये 10 से 12 सेंटीमीटर लॉन्ग होती है, इसके भी पार्ट्स होते हैं, इसके भी कुछ पार्ट्स पाए जाते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं it extend from the peripheral of each ovary to the uretera, ये पेरिफेरल को ओवरी तक लेके जाता है। फिर इसके बाद पहला पार्ट आता है इन्फंडिबुलम, ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होता है, फनल शेप, जो एग को बाहर की तरफ धकेलता है। फिर फिम्ब्रई ऑर्गन आता है, फिम्ब्रई के बाद एम्पुला आता है, एम्पुला के बाद इस्थमस। अब इस्थमस में क्या करता है, इसे इस्थमस एग को बाहर की तरफ क्या करेगा, ड्रेन करने में हेल्प करेगा, ठीक है, मतलब इस फैलोपियन ट्यूब से बाहर ड्रेन करेगा। अब डायग्राम देखते हैं, ज़्यादा समझ आएगा। ये देखिए आपके पास डायग्राम आ गई है, ठीक है, तो ये आ गई आपकी, ये ओवरीज है, सॉरी, ठीक है, क्या है ये ओवरीज है, ये ओवरी ने एग रिलीज किया, ये फिम्ब्रई, फिम्ब्रई, ठीक है, फिम्ब्रई जो है पहला पार्ट है इसका इन्फंडिबुलम का, ये एग को ड्रेन करेगा एम्पुला, एम्पुला इस्थमस में, ये जाके यूट्राइन पार्ट में यहाँ से एग ड्रेन होके सीधा का सीधा यहाँ यूट्रस की वाल के साथ क्या हो जाएगा, अटैच हो जाएगा। इसको अटैच होने को इम्प्लांटेशन कहते हैं, इसको इम्प्लांटेशन कहते हैं। तो एग का मदर की यूट्रस की वाल के साथ अटैच होना उसे इम्प्लांटेशन कहते हैं। यहाँ अटैच हो गया, अगर वो अटैच ना हुआ, मीन कि अगर उसकी फर्टिलाइजेशन ना हुई तो वो अटैच नहीं होगा, वो ड्रेन हो जाएगा बाहर, ठीक है, वो क्या करेगा, फीमेल बॉडी से ड्रेन होके बाहर की तरफ आ जाएगा, ठीक है, मतलब डिजनरेट। और अब बात आती है कि फर्टिलाइजेशन किस जगह पे होती है, ठीक है, फर्टिलाइजेशन होती है इस एरिया में, ठीक है, इस जगह पे फैलोपियन ट्यूब के अंदर फर्टिलाइजेशन होती है, याद रखें, ठीक है, ये भी अच्छा एक क्वेश्चन है, ठीक है। अब चलते हैं हम यूट्रस की बात करते हैं। यूट्रस इसे वोम कहते हैं, बच्चेदानी जिसमें बच्चा बड़ा होता है, ये इलास्टिक बैग होता है, मटर की शेप का होता है, ठीक है, मटर के दाने की शेप का होता है, और बच्चे के साइज़ के हिसाब से इसका साइज़ भी इंक्रीज़ करता है। ये इन्वर्टेड पियर शेप होता है, बता चुका हूँ। ये पेल्विक वाल के साथ लिगामेंट के साथ अटैच होता है, ठीक है, पेल्विक वाल की लिगामेंट के साथ अटैच होता है। उसके बाद बात करें, ये uterus is the part of embryo development, इसके अंदर एम्ब्रियो की डेवलपमेंट होती है, ठीक है। उसके बाद नैरो कर्विक्स पाया जाता है। यूट्रिन वाल के, यूट्रिन वाल के अंदर जो है क्या कह रहा है, थ्री लेयर पाई जाती हैं, पेरिटोनियम, ठीक है, थ्री वाल्स पाई जाती हैं, कौन कौन सी हैं, क्या पेरी मैरिट्रम सॉरी, और दूसरी है मायोमेरिटम और द एंडोमेट्रियम. ये तीन वाल हैं किसकी, यूट्रिन पार्ट की, तीनों वाल के बारे में लिखा है, ठीक है। अब बात करते हैं मेम पेरीमेरिटम क्या होती है, थिन लेयर है, मेम्ब्रेनस लेयर है, ठीक है, वहाँ पाई जाती है उसके वाल के साथ। उसके बाद आता है आपके पास मायोलेट्रियम, ठीक है, मायोमेट्रियम, ये थिक मिडल लेयर है बीच वाली, ठीक है। और तीसरी जो आउटर होगी वो कौन सी है, एंडोमेट्रियम। सीधा इतना ही याद रखिए, इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक ये नहीं है, ठीक है। अब आता है कर्विक्स। कर्विक्स क्या होता है, एक नैरो कैनाल है, जो कनेक्ट करती है वैगिना और यूटेरस को, ठीक है। बर्थ कैनाल कहते हैं इसे, इसी से बच, मतलब बच्चा जन्म लेता है, इसे बर्थ कैनाल भी कहते हैं। बर्थ के टाइम पे ये उसकी हेल्प करता है, ठीक है। बर्थ के टाइम ये उसकी क्या करेगा, हेल्प करेगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट हमारा टॉपिक एक्सटर्नल फीमेल जेनिटा, क्या क्या जेनिटला क्या पाए, क्या क्या पाए जाते हैं इसमें। इसमें मॉन्स प्यूबिस पाए जाते हैं, labia, labia majora, labia minora and hymen और क्लिटोरिस पाए जाते हैं, ठीक है। इसके ऊपर बात करते हैं। चलो सबसे पहले मोन्स लिप क्या होता है, सॉरी मोन्स प्यूबिस, ये एक मास ऑफ फैटी टिश्यू होता है जो कवर होता है स्किन के ऊपर और हेयर्स, ठीक है, हम्म, ये वहाँ पे पाया जाता है। उसके बाद लेबिया मेजोरा, ये फ्लैशी फोल्ड होते हैं, ठीक है, दो तरह के, एक लेबिया, लिबिया माइनोरा और लिबिया मेजोरा, ये दोनों फ्लैशी फोल्ड्स हैं, ठीक है। एक छोटा होता है, एक आउट साइड होगा, एक इनसाइड होगा, दोनों पाए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है हाइमन, ठीक है। हाइमन किसे कहते हैं, ये एक सिंपल सी बात है, ये इसे हम कहते हैं वर्जिनिटी, ठीक है। अब वर्जिनिटी की बात तो सबने सुनी होगी, वर्जिनिटी को ही हाइमन कहते हैं, इतना बड़ा नहीं है। आगे नेक्स्ट है हमारा टॉपिक कौन सा, क्लिटोरियस। क्या क्लिटोरियस, क्लिटोरियस क्या होता है, ये finger, tiny finger like projection होती है, ठीक है, जंक्शन लेबिया माइनोरा के पास में टीनी फिंगर लाइक प्रोजेक्शन पाई जाती है उसके पास में, यूरेथ्रल ओपनिंग के पास में, ठीक है, उसे आप क्लिटोरियस कहते हैं, ठीक है, छोटी सी फिंगर लाइक प्रोजेक्शन पाई जाएगी, ठीक है। अब बात करते हैं मैमरी ग्लैंड, ठीक है। फीमेल बॉडी के ऊपर बहुत सारे मैमरी ग्लैंड वगैरह पाए जाते हैं जो टाइम टू टाइम क्या करेंगे, आ, मतलब इंक्रीज़ होते हैं, ठीक है। जैसे जैसे फीमेल बॉडी इंप्रूव होगी वैसे वैसे वो भी इम्प्रूव होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे पहला, ठीक है, इसमें पेयर्ड पाया जाता है, पेयर स्ट्रक्चर पाया जाता है किसका, कंटेन ब्रेस्ट, ठीक है। ब्रेस्ट के ऊपर क्या पाए जाते हैं, ग्रेन्युलर टिश्यू पाए जाते हैं और variable variable amount of fats पाया जाता है, ठीक है। ग्रेन्युलर टिश्यू जो होते हैं ये मैमरी ग्लैंड होते हैं, पंद्रह से बारह मैमरी लोब्स पाए जाते हैं वहाँ पर, ठीक है। मैमरी लोब जो होते हैं ये क्लस्टर ऑफ सेल के साथ मतलब मिले होते हैं और इन्हें हम एल्वियोली कहते हैं, ठीक है। अब the cell of alveoli secrete करेंगे मिल्क, ठीक है, मिल्क सिक्रीट करते हैं। उसके बाद बात करें मिल्क स्टोर होता है कहाँ पे, ल्यूमन में, ठीक है, ल्यूमन कैविटी और कैविटी इन the alveoli, इन जगहों पे मतलब मिल्क स्टोर होता है फीमेल बॉडी में। अब बात आएगी alveoli open into mammary tubule. Alveoli जो होते हैं जो कहाँ जाके ओपन होंगे, मैमरी ट्यूब्यूल्स में जाके ओपन होंगे, ठीक है। अब उसके बाद आता है मैमरी डक्ट पाई जाती हैं, मैमरी एम्पुला पाया जाता है, मैमरी डक्ट, मैमरी एम्पुला, ठीक है। और लैक्टिफेरियस डक्ट, लैक्टिफेरियस जो मिल्क बाहर तक लेकर आती हैं फीमेल बॉडी से, उन्हें कहेंगे, ठीक है। I hope ये भी आपको अच्छे से समझ आया होगा, ठीक है। अब बात करते हैं गैमेटोजेनेसिस की, मैं बता चुका हूँ, वापस से रिपीट कर रहा हूँ। गैमेटोजेनेसिस क्या हुआ, एक ऐसा प्रोसेस, ठीक है, जिसमें primary male and female sex organ दोनों के दोनों गैमेट्स को प्रोड्यूस करते हैं। स्पर्मेटोजेनेसिस मेल गैमेट को कहते हैं, गैमेटोजेनेसिस फॉर्मेशन ऑफ गैमेट कहोगे आप, वो अच्छी डेफिनेशन है, ठीक है। उसके बाद spermatogenesis formation of immature मेल जर्म सेल और स्पर्म स्पर्म कह सकते हो। ओजेनेसिस किसे कहेंगे? ओजेनेसिस मतलब कि जिसमें हम बात करेंगे एग के प्रोडक्शन की, ठीक है, इसमें एग्स फीमेल बॉडी रिलीज करती है, ठीक है, या बनाएगी, उसे हम क्या बोलेंगे? Oogenesis. Spermatogenesis mean, spermatogenesis mean sperm का बनना, ठीक है, अभी बता चुका हूँ, ठीक है, वापस रिपीट करते हैं। इसके अंदर बहुत सारे प्रोसेस पाए जाते हैं, ठीक है, देखो मेरी बात ध्यान से सुनना। यहाँ मैं इसको डायग्राम में समझाता हूँ स्पर्मेटोजेनेसिस, ठीक है। स्पर्मेटोजेनेसिस मैंने कहा था कि हैप्लॉइड सेल पाए जाते हैं, छत्तालीस क्रोमोसोम होंगे, ठीक है। अब छत्तालीस वाले के इसकी मियोसिस होगी, छत्तालीस छत्तालीस के दो बने, ठीक है। उसके बाद मैचुरेशन होगी। मैचुरेशन में क्या होगा, कुछ सेल वगैरह जिनके अंदर एनर्जी ज़्यादा होगी वो डिवाइड होंगे और कुछ डिवाइड नहीं होंगे। ग्रोथ होगी इनकी, ग्रोथ के बाद मैचुरेशन होगी, मैचुरेशन में इनके दो दो पार्ट बन जाएंगे, मतलब मैच्योर होने के बाद छत्तालीस के छत्तालीस आ गए यहाँ पे, ठीक है। That it be forty six chromosome सारे के सारे बन गए। अब बात करता हूँ जब ये मैच्योर होंगे तो इनकी डिवीज़न हो जाएगी, डिवीज़न होने के बाद तेईस तेईस क्रोमोसोम बन जाएंगे, ठीक है। अब ये फिर डिवाइड होंगे तो तेईस तेईस इनकी भी मैचुरेशन होगी, तो ये तेईस तेईस मैच्योर होके बनेंगे। पहले स्टार्टिंग पे क्या थे आपके पास, हैप्लोइड थे, और बाद में जाके क्या बने, डायप्लोइड बने। दिस इज़ द स्पर्मेटोजेनेसिस, ठीक है। स्पर्मेटोजेनेसिस है और ओजेनेसिस भी ऐसे ही की जाती है, ठीक है, पूरी की पूरी। आई होप ये आपको अच्छे से समझ आया होगा। Thanks for watching this video, ठीक है। तो इस तरह से वीडियो मेरी देखें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि मैं आपके लिए और ज़्यादा कंटेंट वगैरह लेकर आऊँ, ठीक है। Thank you.